लड़का हो या लड़की, हर कोई चाहता है कि उसका चेहरा जवान रहे, टाइट रहे, गोरा बेदाग रहे। खासकर शादी पार्टी जैसे जो माहौल रहता है कभी कभी दोस्तों, तो हम अपने स्किन को देख के बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। तो आज की रेमेडी आपकी स्किन को टाइट करेगी, जवान करेगी, निखारेगी, बेदाग करेगी। तो सबसे पहले जो आपको क्या करना है कि आपको एक खाली बाउल में लेना है लगभग एक चम्मच यहाँ पे मुल्तानी मिट्टी।
जो भी आप
आपके स्किन में दोस्तों डर्ट है, गंदगी है, धूल मिट्टी, जो ऑयल एक्स्ट्रा होता है हमारे स्किन में, उसको ये खींच के बाहर निकालता है और स्किन को बहुत ज़्यादा क्लियर कर देता है। नेक्स्ट जो चीज़ आपको लेनी है दोस्तों, वो स्पेशली skin brightening के लिए और डार्क स्पॉट को दूर करने के लिए आपको बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। इसका यूज़ करके आप देखिएगा, आप हैरान हो जाइएगा इसके रिजल्ट से। आपको लेना है ऑरेंज पील पाउडर। जी हाँ, घर पे आपके यहाँ ऑरेंज आता होगा तो उसके छिलके को आप साइड में रख लीजिए, ऑरेंज को खा लीजिए। छिलके को आपको रूम के टेम्परेचर पे रखना है। जी हाँ, आपको धूप में नहीं सुखाना है उस छिलके को, नहीं तो उसकी जो भी फ़ायदे हैं वो चले जाएंगे। तो रूम टेम्परेचर पे इतनी गर्मी हो रही है कि दो से तीन दिन में आराम से सूख के तैयार हो जाता है। फिर इस तरह से इसका पाउडर बना लीजिए। देखिए सूख गया, उसका मैंने पाउडर बना लिया है।
है।
दोस्तों ये बहुत अच्छा एक स्क्रबर भी है। ये आपके स्किन पे जो भी dead skin cell, white head, black heads होंगे उसको ये निकाल फेंकेगा। आप इसे किसी भी एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं। कोई भी आप पैक लगाने जा रहे हैं उसका आधा चम्मच इस तरह से ले लीजिए और आपकी स्किन पे ये कमाल कर देगा। नेक्स्ट दोस्तों हम यहाँ पे लेंगे हाफ लेमन और उसका पूरा रस इसमें डाल देंगे। एक बहुत अच्छा टोनर है। तो दोस्तों देखिए इसी तरह से हमारे घर में बहुत सारी चीज़ें रहती हैं, छोटी छोटी चीज़ें जिसे हम कई बार अनदेखा कर लेते हैं और पता नहीं हम केमिकल और बहुत ज़्यादा ब्रांडिंग की तरफ जाते हैं और बहुत सारे चेहरे पे पता नहीं क्या क्या लगा लेते हैं जो चेहरे का जो है पूरा कबाड़ा हो जाता है, स्किन और भी ख़राब हो जाती है। नेचुरल चीज़ें जो घर में होती है ना वो लगाइए और आपका जो रिज़ल्ट है ना इसको देख के आप हैरान हो जाएंगे। तो नेचुरल चीज़ अपने स्किन को निखारिए, केमिकल जहर अपने स्किन के अंदर मत डालिए। मैंने यहाँ पे अभी कच्चा दूध लिया है दोस्तों और एक अच्छा सा पेस्ट बना लिया है। इसको आपको अपने पूरे चेहरे पे अच्छे से स्क्रब करते हुए लगाना है, क्योंकि हमने इसमें स्क्रबर वाला भी चीज़ डाला है तो आपकी स्किन स्क्रब भी हो जाएगी। दो से तीन मिनट के लिए अपने स्किन को स्क्रब कर लीजिए, उसके बाद पूरे अच्छे से पैक लगा लीजिए और पंद्रह से बीस मिनट के बाद आप इसे धो लीजिए। आपको दोस्तों लेना है यहाँ पे एक पोटैटो। जी हाँ, खाने के लिए नहीं, स्किन पे लगाने के लिए बहुत अच्छा होता है। pigmentation, डार्क स्पॉट और स्किन के डार्कनेस को दूर करने के लिए अगर आप इसको सही तरीके से लगाते हैं। आपको क्या लेना है कि छिलके के साथ आपको आलू लेना है। छिलका अगर आप लेंगे तो बहुत अच्छा है क्योंकि इसमें भी बहुत सारे फ़ायदे होते हैं हमारे स्किन को फेयर ब्राइटन करने के लिए। हम यहाँ पे नाइट क्रीम बनाने जा रहे हैं जिसे आपको रात में सोते समय लगाना है। इसको दोस्तों अच्छे से धो लीजिएगा, क्लीन कर लीजिएगा, कोई धूल मिट्टी ना रह जाए और इस तरह से कद्दूकस कर लीजिएगा। इसे आप बनाकर स्टोर भी कर सकते हैं, रोज़ बनाने का झंझट में नहीं है। दो से तीन दिन आप आराम से फ्रिज में रख के यूज़ कर सकते हैं।
कोई भी कंटेनर
कंटेनर आपको ले लेना है और इसके रस को इस तरह से अलग कर लेना है। नेक्स्ट हम यहाँ पे लेंगे टमाटर का रस, जो बहुत अच्छा होता है स्किन में ग्लो लाने के लिए, स्किन को निखारने के लिए, सन टैन को दूर करने के लिए। सन टैन हो गया है ना, टमाटर लगा लीजिए चेहरे पे, तुरंत से वो निकल जाता है। कॉटन से आपको अपने पूरे चेहरे पे इसको लगा लेना है। एक से दो मिनट के लिए हल्के हाथों से मसाज कर लीजिए, आधे घंटे के लिए छोड़ दीजिए, उसके बाद अपने चेहरे को वॉश कर लीजिए। बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से आपकी स्किन को निखारेगा ये।
face pack, बहुत सारे चीज़ हम अपने स्किन पे लगाते हैं, लेकिन एक ऐसा ट्रिक है जो आपको इंस्टेंट रिजल्ट देता है, वो है आइस क्यूब। आप बर्फ़ को अपने चेहरे पे इस तरह से रगड़ेंगे ना तो इससे आपकी स्किन जो है वो टाइट होती है, ओपन पोर्स जो है वो श्रिंक होते हैं, स्किन में ग्लो आता है और आपके स्किन को एक बहुत अच्छी थेरेपी मिलती है। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा।